सबसे पहले इस वीडियो को देखो जरा देखो यह लीनेर के इन क्वेशन है यह बड़ी बड़ी नंबर है टू नाइन एक्स प्लस वन नाइट सेंट वाई जिकरो दिस माच वरे और इस बच्चे ने इसको सॉल्व करने के लिए कितनी बड़ी कैलकुलेशन करी है पता नहीं कितना समय लगा हुआ इसको मगर कितनी महनत कर लो मार्स तो इसको टू ही मिलना है क्योंकर टू मार्क सा क्वेशन है उससे ज़्यादा मार्क हम दे नहीं सकते कि वीडियो है आज मेरे सामने आई यूट्यू पर स्क्रॉल करते हैं और जो क्वेशन दिखा रुक है इस वीडियो में काफी इंट्रस्टिंग लगा मुझे पर इस नंबर्स बहुत ही बड़े है तो या थ्री मार्क के एकॉर्डिंगली तो बहुत ही ज़्यादा लिंथी जाएगी इसकी कैलकुलेशन अगर इस थारा से करेंगे जैसे इस वीडियो में दिखा रुक है तो यह गलती आपको नहीं करनी है कि इसको 197 से मिल्टिप्लाइ करके और इसको 229 से मिल्टिप्लाइ आप अब देखो एड़ करके जो नमबर इन दोन को एड़ करके आएगा तो यहां पे आएगा मतलब एड़ करने के बाद में उसको कुछ कॉम वगयरा ले सकता हूं दूसरी सेड ले जाकर डिवाइड कर सकता हूं तो यह काम हम यहां पर करने वाले है 229 and 197 इसको एड़ कर रहा हूं दिखते हैं क्या आता है 426, 426x and उतना ही आएगा 426y that is as equals to इन दोनों को एड़ करते हैं क्या आएगा 21, 30, हां से 426 को हमने लिया common और दूसरी साइड इसको ले जाकर हमने कर दिया divide x plus y का जो result है वो देखो कितना आ जाएगा 21, 30, upon 426 इसको इसे divide कर ले ना इसका अंसर आ जाने वाले result आ जाने वाले 5 x plus 5, sorry x plus y का जो result है वो कितना निकल के आ रहा है 5 के एकुल यह दोनों का sum आ गया काफी असानी equation बन चुकी है इसके इलावा और हम क्या कर सकते है अगर इन दोनों equations को minus कर दें तब भी जो number मेरे पास इंदोनों को minus करके आएगा और यहाँ पर आएगा similar होगा sign का difference ज़रूर होगा because यहाँ बड़ी में से छोटी term minus हो रही है result positive आएगा यहाँ छोटी में से बड़ी term minus हो रही है result negative आएगा but number same होगा देखो कैसे 229 में से 197 को हम ने किया minus subtract करके यहाँ हम लिखते थे हैं subtracting equation second from equation number one पहली में से दूसरी को घटा आ रहा हूँ है तो यहाँ आपका आएगा 32x इस में से इसको minus करूँगा तो आएगा minus 32 5 and is equals to अब 1049 में से 1081 को minus करना है अगे छोटी में से बड़ी term हम minus करना है तो answer negative आएगा but 1081 में से 1049 को आपको just minus कर देना है इसको minus करूँ अगे आपका जो result है देखो कितना निकल कर आ रहा है 32 को इकको नमबर यहाँ पर भी बहुत असान बन चुके है 32 को again common ले लो x minus y is equals to minus 32 x minus y is equals to minus 32 upon 32 कितना हो जाएगा minus 1 so x minus y की value आपके निकल कर आ रही है minus 1 अब basically क्या है question यह ना होकर question इन दोनो equations में estimate चुका है equation number 3 और equation number 4 अब इन दोनो equations को अगर हम यहाँ पर लिख लेते है x plus y is equals to 5 and x minus y is equals to minus 1 इनको अब solve कर लेते हैं देखो directly add कर देते हैं इन दोनो equations को y से y cancel out 2x is equals to 4 x is equals to 4.2 x की value निकल क्या जाएगे 2 x को पुट कर दो इसी भी equation में equation number इस third में पुट कर देते हैं so x plus y is equals to 5 so 2 plus y is equals to 5 so y के value आपके कितनी आजाएगी 3 5 में से 2 माइनस हो गया ऐस थरांस इसको हम solve करेंगे so that बहुत जादा लेंथी equation ना जाए हुआएगी झाल